कच्चे आम देखते ही मेरे तो मुंह में पानी छूट जाता है। फिर क्या, आधा किलो आम लिए, उन्हें अच्छे से धोकर ऊपर का हिस्सा काट कर इडली मोल्ड में रख दिया। अरे भाई रुको, मैं इसकी इडली नहीं बना रही हूँ। और इसे पंद्रह मिनट के लिए अच्छे से भाप में पका लिया। उसके बाद देखिए इनकी हालत कुछ फटी फटी सी है ना, तो छिलका उतार कर सिर्फ इसका जो पल्प है ना उसे अलग कर लिया। सारा पल्प को मैंने मिक्सी के जार में डालकर साथ में ही उतना ही पानी, पुदीना के पत्ते, पीसी हुई चीनी, काला नमक सफ़ेद दिल वालों के लिए डालकर बढ़िया से पीस लिया। कलर तो देखो क्या बढ़िया आ गया है ना। उसके बाद ये जो ice cream का मोल्ड है ना, इसमें फटाफट से भर दिया। ऊपर से कवर करके बढ़िया सी डंडी लगाकर पाँच से छः घंटे के लिए छोड़ दिया। छः घंटे बाद आप देख सकते हैं इसकी मोल्ड को मैंने पानी में डुबा दिया। बढ़िया सी चटपटी खट्टी मीठी kache aam ki ice cream बनकर रेडी है। तो अब कच्चे आम सिर्फ नमक और मिर्च लगाकर मत खाओ, इस तरह से ice cream बनाकर भी खाओ, जो कि दिल को भी ठंडक देगी।